हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का MR VYAS के अंदर स्वागत है। अगर आप YouTuber बनना चाहते हैं, क्योंकि मुझे बहुत सारे लोग कमेंट कर चुके हैं कि YouTube channel को सक्सेसफुल कैसे बनाएं, तो उसका पूरा एक मैं कहूंगा कि माइंड मैप की तरह आपको मैं समझाने वाला हूं कि YouTube में सक्सेस की डेफिनेशन क्या है, कैसे आप सक्सेसफुल YouTuber बन सकते हैं। ये पूरी चीजें हम स्टेप बाय स्टेप इस पूरे वीडियो को आप अगर अंत तक बने रहेंगे तो I can pretty much guarantee कि आप सक्सेसफुल YouTuber बनने के डायरेक्शन में एक स्टेप आगे निकल जाएंगे। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम, अगर आप हमारे चैनल पे नए और ऐसी ही धमाकेदार इंफॉर्मेशन ब्लॉगिंग, YouTube और एफिलिएट मार्केटिंग के अराउंड चाहिए तो फटाफट से चैनल को subscribe करो, वीडियो को लाइक करो और अपने कमेंट देके बताओ कि आप ऑलरेडी youtube channel चलाते हैं या नहीं चलाते हैं। तो चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। सबसे पहली चीज गाइस, मैं एक छोटा सा अनाउंसमेंट कर देता हूं। Supremecampus में होली का एक स्पेशल ऑफर चल रहा है, सो अगर आपको ग्रैब करना है तो आप Supremecampus डॉट कॉम के होम पेज पे आकर के ऑफर को क्लेम कर सकते हैं। चलिए सीधा चलते हैं हमारे टॉपिक पे, लेकिन I consider कि आपने अभी तक subscribe किया होगा, अगर नहीं किया है तो मेक श्योर अभी जाकर के सीधा subscribe करें। चलिएगा शुरुआत करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहां पे डिस्कस करूंगा कि exactly what is the definition of a success in YouTube. आप में से बहुत सारे लोग हैं जो YouTube चालू करना चाहता है लेकिन और YouTube में सक्सेस होना चाहते हैं। मुझे कमेंट आता है कि I want to be a successful YouTuber. तो सबसे पहले आपको डिफाइन करना होगा what is your definition of a success. मेरी नजर में मैं क्या सोचता हूं, मैं कैसे काम करता हूं, I will totally define in this आठ और दस मिनट के वीडियो के अंदर। ओके, तो मेरे लिए सक्सेस के डेफिनेशन में दो कैटेगरी आती है। पहली वो होते हैं वो लोग जो ज्यादा views, ज्यादा लाइक और ज्यादा subscribe को अगर आप डेफिनेशन ऑफ सक्सेस समझते हैं, या फिर मेक मनी। क्योंकि मार्केट में ऐसे चैनल भी हैं जिनके नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स बहुत ही कम है, दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार और पचास हजार, लेकिन उनकी जो मंथली अर्निंग है वो पांच से दस लाख रुपए के आसपास है। जबकि दूसरी कैटेगरी में वो लोग आते हैं जो YouTube को सिर्फ views, number of views, number of likes और नंबर ऑफ subscribe की कैटेगरी के अंदर काउंट करके ये जज करता है कि ये एक सक्सेसफुल चैनल है, ये एक सक्सेसफुल चैनल नहीं है। तो सबसे पहले आपको डेफिनेशन ऑफ सक्सेस बनाना पड़ेगा कि आपके लिए क्या मैटर करता है, कि क्या चैनल पे ज्यादा views आना, ज्यादा लाइक्स आना, ज्यादा subscribe आना, अगर आप सक्सेसफुल YouTuber समझते हैं खुद को तो आप उस कैटेगरी में आएंगे। और दूसरा, अगर आपके चैनल पे ज्यादा views नहीं है, लाइक्स नहीं है, subscribe नहीं है, लेकिन आप ज्यादा पैसा बना रहे हैं, तो ये आपके लिए एक प्राइम गोल हो सकता है। मेरे लिए हमेशा youtube channel का प्राइम गोल था make money. How exactly adding a value to a people, I can make a money, I can teach them how to make a money. और इसी के अराउंड मेरा YouTube channel था। तो मैं कभी भी आपको बोलता हूं कि YouTube is not all about gaining views, like and subscribe. अगर मुझे सब्सक्राइबर इस चैनल पे हंड्रेड के को कोर्स क्रॉस करना है, I can do it pretty quick. कैसे? I can produce more and more video, I can invite lot many people on the channel. मैं वीडियो की फ्रीक्वेंसी अभी जो 72 आवर्स में एक वीडियो डालता हूं, I can publish two videos in a day. Subscriber will not make that much time.
राइट और व्यूज काउंट को भी बढ़ाने में इतना टाइम नहीं लेगा। लेकिन the problem is I will not go behind the views like and subscribe my goal is कि मैं जो एफर्ट YouTube पे डाल रहा हूँ, क्या उसके रेफरेंस में लोगों को बेनिफिट हो रहा है और उसके रेफरेंस में क्या मुझे उसका कोई रिजल्ट मिल रहा है, नहीं मिल रहा है? That's what the matrix for me to जज the definition of a success सबसे पहले आपको यह क्लियर करना है। अभी ये चीज अगर आपको क्लियर नहीं है तो आपको समझना होगा niche of a YouTube. Exactly YouTube में नीश किस तरीके की होती है और कौन सी कैटेगरी में काम करने से आप इन दोनों में से किस कैटेगरी में फॉल करेंगे। तो पहले इस पॉइंट पे मुझे फटाफट से कमेंट करो और ये बताओ कि आपके लिए डेफिनेशन ऑफ सक्सेस ये है और ये है। और मैं ये कहूँगा मेक मनी मतलब मनी ज्यादा है इसमें, ऐसा नहीं है कि व्यूज लाइक और सब्सक्राइब में मनी नहीं है, money will be there itself, यहां पे भी पैसा है, but this can get you more money for a lesser views like and subscribe. और इसमें आपको मनी तभी मिलेगा जब ज्यादा व्यूज लाइक और सब्सक्राइब आएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इससे पहले कि मैं नीश ऑफ YouTube पे बढ़ूं, आपको फटाफट से कमेंट करना है कि इन दोनों में आपके लिए डेफिनेशन ऑफ सक्सेस क्या है। मैं हर एक के कमेंट को रीड करूंगा and whatever I like the best with proper justification उसको मैं हार्ट भी दूंगा। तो मेक श्योर आप उसको कमेंट करें। और अभी तक इस चैनल पे सिर्फ फोर्टी परसेंट व्यूअर्स है जो आते हैं और चले जाते हैं, तो मेक श्योर अगर आप अभी भी देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ सक्सेस अभी तक आपने कमेंट कर दिया होगा। अभी मैं बताता हूं कि एग्जैक्टली उन दोनों कैटेगरी में आप कैसे फॉलो हो सकते हो। अगर आपने चूज किया तो this is the next point where you have to focus on. तो YouTube के अंदर अगर देखा जाए तो दो टाइप की निशेज होती है, ओके, एक होती है जो फुली इंफॉर्मेटिव कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं और दूसरी होती है जो एंटरटेनमेंट कैटेगरी की होती है। और मैं बताऊंगा कि इन दोनों में से किसी कैटेगरी में जाने से आप कौन सी डेफिनेशन ऑफ सक्सेस के अंदर जाएंगे। तो एक होती है जो फुली इंफॉर्मेटिव होती है और दूसरी होती है जो एंटरटेनमेंट कैटेगरी होती है। When it comes to fully informative हमारे पास दो चीजें निकल के आती हैं। एक होती है सिर्फ information. Just take an example, अभी रिसेंटली कोई ट्रेंड चल रहा है, मान लीजिए कि अभी कोई वॉर चल रहा है, उस वॉर से रिलेटेड किसी को सिर्फ इन्फो चाहिए कि यूक्रेन क्या कर रहा है, रशिया क्या कर रहा है, इंडिया क्या कर रहा है, इंडियन की ग्लोबल इकोनॉमी कहां जा रही है, इंडियन रुपी क्या कर रहा है, आरबीआई क्या कर रहा है। तो ये सारी इंफॉर्मेशनल एक इंफॉर्मेटिव कंटेंट है, मतलब आपके चैनल की एक नीश है जो ऑल अबाउट इंफॉर्मेशन। अगर आप YouTube पे जाएंगे और सर्च करेंगे नॉलेज टाइप के चैनल, तो ये चैनल सिर्फ इंफॉर्मेशन शेयर करता है, उनका कोई मोनेटाइजेशन मेथड नहीं है। उनके पास मनी मेकिंग का एक opportunity and that opportunity is जो उस पर एड दिखती है। तो आइडियली जब भी आप इंफॉर्मेटिव कैटेगरी बनाते हैं तो आपकी डेफिनेशन ऑफ सक्सेस हो जाती है कितने व्यूज आप गेन कर रहे हैं, कितने लाइक्स आप गेन कर रहे हैं, कितने सब्सक्राइबर आपके बढ़ रहे हैं। The more this number is the more money you can make here. अगर आपका चैनल ओनली इंफॉर्मेटिव है, ऐसे फैक्ट्स के चैनल होते हैं, किसी की स्टोरी से होती है, लाइक मोटिवेशनल स्टोरीज वाले चैनल होते हैं, तो इस टाइप के चैनल के लिए आपका जो money making factor offer definition of success होता है वो है कितने व्यूज, कितने लाइक और कितने सब्सक्राइब। लेकिन इंफॉर्मेटिव में एक दूसरी कैटेगरी होती है जो होती है मेक मनी की कैटेगरी, जिस कैटेगरी के अंदर आप लोगों को सिखाते हैं कि पैसा बनाया कैसे जाए, ओके, या फिर आप लोगों को मनी से रिलेटेड, ट्रांजैक्शन से रिलेटेड कोई भी डिस्कशंस करते हैं। अभी इसमें क्या है, जब भी आप इस कैटेगरी में जाते हैं मतलब आपका प्राइम फोकस रहता है कि आप पैसा कैसे बनाएं, ओके। एग्जैक्टली इस कैटेगरी में अगर आप जाते हैं तो आप कभी व्यूज, लाइक और सब्सक्राइब के पीछे नहीं जाते हैं, आपका फोकस हो जाता है मेक मनी।
मतलब कि आपके लिए डेफिनेशन ऑफ सक्सेस है मेक मनी की, क्योंकि इस कैटेगरी में व्यूज कितने आए, ज्यादा व्यूज आए तो ऑब्वियसली आपको गारंटीड ऑफ सक्सेस है, बट ज्यादा व्यूज आने से आप बहुत ज्यादा पैसा बनाएंगे, लेकिन कम भी व्यूज आए तब भी आप पैसा बनाएंगे। तो ये वो कैटेगरी है। इस कैटेगरी में दो लोग फॉल करते हैं। एक वो होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ एफिलिएट रिव्यूज करते हैं। एग्जाम्पल के लिए जो गैजेट्स का रिव्यू करते हैं, ये लोग क्या होते हैं, इस टाइप के पीपल वो होते हैं, वो किसी थर्ड पार्टी प्रोडक्ट को लाते हैं, अपनी साइट पे आकर के मोबाइल का रिव्यू करते हैं, नीचे अमेजॉन एफिलिएट के लिंक देते हैं, आप जैसे लोग जाकर के वो प्रोडक्ट परचेस करते हैं। मान लीजिए कि अगर यहाँ पे हजार भी विजिटर आता है, उसमें से 200 लोग भी परचेस करेंगे तो आपको यहाँ पे पैसा जनरेट होगा। अगर आप ज्यादा व्यू, ज्यादा लाइक और सब्सक्राइब लाएंगे तो ये भी इस कैटेगरी में आ सकता है, बट जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा पैसा मिलेगा। तो इस कैटेगरी में आपका डेफिनेशन ऑफ सक्सेस दोनों हो सकता है, ज्यादा व्यूज, लाइक और सब्सक्राइब और ज्यादा make money, okay, because the more people will view your video, आप उससे ज्यादा पैसा बनाएंगे। तो ये होगी मेक मनी की कैटेगरी। सिमिलरली दूसरी कैटेगरी होती है जो पैसिव इनकम टिप्स की होती है, जैसे मेरी कैटेगरी है। मेरी कैटेगरी में मुझे ज्यादा व्यूज की जरूरत नहीं है। आई डोंट केयर अबाउट कि मेरे चैनल पे पचास हजार व्यूज एवरी डे आए या फिर मेरे हर वीडियो को एक लाख से ज्यादा लोग देखें। मेरे चैनल पे जो एवरेज व्यू का काउंट है वो आठ हजार से दस हजार पर डे का है, लेकिन उससे मैं दिन के अंदर उतना पैसा बना लेता हूं जितना कि यहां लोग वन मिलियन सब्सक्राइबर होने पे भी नहीं बनाते, राइट। तो ये कैटेगरी सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल है, बट इस कैटेगरी में कोई भी एरा घेरा कूद नहीं सकता है, क्योंकि ये कैटेगरी ट्रस्ट बिल्ड की जाती है। कोई भी बंदा जो भी आप पैसिव इनकम के टिप्स देते हैं, जैसे कि मैं ब्लॉगिंग की बात करता हूं, एफिलिएट मार्केटिंग की बात करता हूं, यूट्यूब की बात करता हूं, कोई भी ब्लाइंडली पर्सन आकर के ये किसी को सिखा नहीं सकता है। इसके लिए आपको पर्सनली ट्रेन और केस स्टडीज होना जरूरी है, आपके पास डेटा होना जरूरी है। जैसे आप अनअकैडमी पे चले जाओ, अनअकैडमी पे जाओगे, अगर अनअकैडमी से रिलेटेड कोई ट्यूटर है अपना वीडियो बना रहा है, इट डजंट मीन कि वो बंदा दो बुक पढ़ के आ गया और वीडियो बना रहा है। That guy has an experience, उस कैटेगरी के अंदर उसने मास्टरी किया और तभी वो उससे रिलेटेड एजुकेशन को प्रोवाइड कर रहा है। जब डिस्क्रिप्शन के अंदर वो बंदा अनअकैडमी की रेफरल लिंक देता है या फिर किसी भी तरीके की प्रोडक्ट का डिस्कशन करता है तो he will make a money. So ये वो कैटेगरी है जहां पर आप लोगों को पैसिव इनकम टिप्स या फिर कुछ ऐसा मोनेटाइजेशन टेक्निक सिखाते हो जिससे आप लोगों को एजुकेट कर रहे हो और वो लोग उससे पैसा बना रहे हैं या फिर अपने करियर में ग्रोथ कर रहे हैं और उसके रिटर्न में जब भी आप रेफर देते हो यू विल मेक मनी. तो इस कैटेगरी में आपको ज्यादा व्यूज, लाइक और सब्सक्राइब की जरूरत नहीं है। तो इस कैटेगरी में आपके लिए प्योर क्राइटेरिया होना चाहिए मेक मनी। अगर आप, आप जो भी कर रहे हैं, चाहे आपको 200 व्यूज आ रहा है, चाहे आपको 500 व्यूज आ रहा है, अगर उससे आप पैसा बना रहे हो तो आप ऑलरेडी आपके लिए डेफिनेशन ऑफ सक्सेस है। इससे मैटर नहीं करता कि आपके पास हजार सब्सक्राइबर है या फिर सत्तर हजार है या फिर वन लाख है, ओके। एज लॉन्ग एज आप इस नीश के अंदर हैं, अगर आप पैसा बना रहे हैं that means you are definitely a success YouTuber. ये है डेफिनेशन ऑफ यूट्यूब और डेफिनेशन ऑफ सक्सेस। सिमिलरली अगर आप एंटरटेनमेंट के चैनल में, एंटरटेनमेंट के चैनल में क्या हो सकता है, जैसे आप म्यूजिक बनाते हो या फिर व्लॉग के चैनल बनाते हो या फिर anything which is other than this, जहां पे आप इंफॉर्मेशन नहीं शेयर करते हो, मतलब आप कुछ कुछ भी कर रहे हो like and any other activity, you got the point right, तो आप उस कैटेगरी में एंटरटेनमेंट आ जाते हो। और जब एंटरटेनमेंट का चैनल है तो आपके लिए डेफिनेशन ऑफ सक्सेस होगा कितने व्यूज है, कितने लाइक है और कितना सब्सक्राइब है, ओके। तो इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी में आपको जाना है, ताकि आप उन सारे हजारों लाखों सब्सक्राइबर को देख करके या तो डीमोटिवेट और मोटिवेट होने की ट्राई कर रहे हैं, तो मेक श्योर ये सारे फिल्टर्स आपके दिमाग में होने चाहिए, ओके।
और जैसा कि मैंने बोला Supremecampus के अंदर ऑलरेडी YouTube सुप्रीम लॉन्च पैड है, जहां पर ऑलरेडी मैं आपको मास्टरी करवाऊंगा। व्यू, लाइक और सब्सक्राइब छोड़ दो, पैसा कैसा बनाओगे आप। Okay, our primary goal is to make money, right. अगर पैसा होगा तो व्यू, लाइक और सब्सक्राइब तो आप ऑलरेडी अपने टीम बना करके ज्यादा कंटेंट प्रोड्यूस करो, ज्यादा व्यूज लाओ, ज्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक पे कंटेंट बनाओ, तो ऑटोमेटिकली आप बना लोगे। तो पॉइंट here is कि how much money you are making, जितना टाइम आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। ओके, चाहे आप सात दिन में एक वीडियो अपलोड करो, चाहे दस दिन में एक वीडियो अपलोड करो, आपका गोल क्या है, you have to decide from all this factor. तो होपफुली आज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियोस हम धमाकेदार लाते रहेंगे। देखिए, इस चैनल का फोकस है आपको एजुकेट करना। The more I will educate you, जितना ज्यादा मैं आपको एजुकेट करूंगा उतना ज्यादा बेटर डिसीजन आप इस Digital Marketing में ले सकते हैं। तो अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा, फटाफट से कमेंट कीजिए आप इसमें से किस कैटेगरी में आना चाहते हैं, और फटाफट से इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि ऐसे धमाकेदार वीडियोस आगे भी आने वाले हैं। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।